नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं प्रतियोगिता दर्पण की जो हिंदी मासिक आती है उस हिंदी मासिका का अगस्त 2019 का जो संपूर्ण सार है वो संपूर्ण सार हम MCQ के माध्यम से देखेंगे। तो वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें। तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों आपने अभी तक हमारा Whatsapp ग्रुप और Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर हमारे Whatsapp ग्रुप से और Telegram ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको स्टडी से रिलेटेड और भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। दोस्तों इंपॉर्टेंट MCQ के अलावा जो भी प्रतियोगिता दर्पण की और वीडियो हमने बनाकर डाल रखे हैं उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर आप हमारे वह वीडियो भी देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वह क्वेश्चन है, हाल ही में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो G20 जो शिखर सम्मेलन है उसका आयोजन दोस्तों हाल ही में जापान में किया गया, तो जापान इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जून 2019 में हुआ G20 के सम्मेलन का यह कौन सा संस्करण था? तो जून 2019 में G20 सम्मेलन हुआ है उसका यह 14वां संस्करण था। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसे शेयर भी कर दें जिससे सभी तक यह जानकारी पहुंच पाए। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुँचती रहे। क्वेश्चन है दोस्तों, G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन ओसाका जापान में कब आयोजित किया जाएगा? तो ओसाका जापान में जो G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा वह 28-29 जून को आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट है किया गया। नेक्स्ट देखते हैं, G20 शिखर सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन से संबंधित पेरिस समझौते का किस देश ने विरोध किया? तो पेरिस समझौते का दोस्तों अमेरिका ने विरोध किया था, तो अमेरिका इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, G20 शिखर सम्मेलन ओसाका जापान में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो भारत की ओर से हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी ने इसका प्रतिनिधित्व किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, 34वां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन दोस्तों कहां पर किया गया? तो 34वें आसियान शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वह बैंकॉक थाईलैंड में किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व का पहला वेल बीइंग बजट यानी खुशी पर केंद्रित बजट किस देश ने पेश किया है? तो जो विश्व का पहला वेल बीइंग बजट है वह न्यूजीलैंड ने पेश किया है, तो न्यूजीलैंड इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैश्विक शांति सूचकांक 2019 में शीर्ष स्थान किस देश को मिला है? तो वैश्विक शांति सूचकांक 2019 का जो शीर्ष स्थान मिला है वह दोस्तों आइसलैंड को मिला है, तो आइसलैंड इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, वैश्विक शांति सूचकांक 2019 में 163 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो 163 देशों में जो भारत को स्थान मिला है वह दोस्तों 141वां स्थान मिला है। नेक्स्ट है, QS world university ranking 2020 में शीर्ष स्थान प्राप्त भारतीय संस्थान कौन है? तो पहले स्थान पर जो भारतीय स्थान प्राप्त जो यूनिवर्सिटी है उसका नाम है IIT Bombay. तो IIT Bombay इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में हिस्सा लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की यात्रा पर गए थे? तो ये दोस्तों इसका हिस्सा लेने के लिए किर्गिस्तान की यात्रा पर गए थे। तो किर्गिस्तान इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में डीडी इंडिया चैनल का प्रसारण किन देशों में किया जाएगा? तो हाल ही में दोस्तों डीडी इंडिया जो चैनल है उसका प्रसारण दक्षिण कोरिया और बांग्लादेश दो देशों में भी किया जाएगा। तो ये ए और बी दोनों इसका राइट आंसर हो गया। तो दक्षिण कोरिया और बांग्लादेश में इसका प्रसारण किया जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 खिलाड़ियों की सूची में शीर्ष पर कौन है? तो सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 खिलाड़ियों की सूची में जो पहले स्थान पर है उनका नाम है फुटबॉलर लियोनेल मेसी। तो लियोनेल मेसी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 खिलाड़ियों की सूची में भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो भारतीय खिलाड़ी जो हैं उनका नाम है दोस्तों विराट कोहली। तो विराट कोहली इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत रिपोर्ट को जारी करने वाली संस्था का क्या नाम है? तो स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत रिपोर्ट को जारी करने वाली जो भारतीय संस्था है उसका नाम है दोस्तों नीति आयोग। तो नीति आयोग इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, 17वीं लोकसभा का पहला सत्र कब शुरू हुआ? तो 17वीं जो लोकसभा का पहला सत्र शुरू हुआ था वह दोस्तों 17 जून 2019 को शुरू हुआ था। तो 17 जून 2019 इसका राइट आंसर हो गया था। नेक्स्ट है, 17वीं लोकसभा के लिए 17 जून 2019 को प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया? तो जो वरिष्ठ सांसद हैं वीरेंद्र कुमार, जिन्हें प्रोटेम स्पीकर बनाया गया था। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, 17वीं लोकसभा के लिए लोकसभा अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो 17वीं लोकसभा के जो लिए लोकसभा अध्यक्ष चुना गया है वह राजस्थान के कोटा से सांसद हैं ओम बिरला, जिन्हें चुना गया है। तो ओम बिरला इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, 17वीं लोकसभा के पहले सत्र में देश की पहली महिला वित्त मंत्री जिन्होंने 5 जुलाई को देश का आम बजट पेश किया, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम दोस्तों सुमित्रा महाजन। 17वीं लोकसभा के पहले सत्र में देश की पहली महिला वित्त मंत्री जिन्होंने 5 जुलाई को, तो इसमें करेक्शन कर लेना, इसमें निर्मला सीतारमण होगा, सुमित्रा महाजन इसमें रॉन्ग मिस्टेक हो गया इसमें, तो निर्मला सीतारमण इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 किस तिथि को संसद में पेश किया गया? तो आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 है, यह 4 जुलाई 2019 को पेश किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों, नीति आयोग के पुनर्गठन के तहत उपाध्यक्ष एक बार फिर से किसे बनाया गया है? तो ये डॉक्टर राजीव कुमार को एक बार फिर से नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो अध्यक्ष दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समय अध्यक्ष हैं, जो प्रधानमंत्री होता है वही नीति आयोग का अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, नीति आयोग का गठन कब किया गया? तो नीति आयोग से पहले इसका नाम दोस्तों योजना आयोग था। तो नीति आयोग का गठन किया गया 1 जनवरी 2015 को किया गया। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए गठित विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं दोस्तों के कस्तूरी रंगन है। अगला देखते हैं, पूर्व में इसरो द्वारा चंद्रयान 2 लॉन्च करने की तिथि कौन सी है? चंद्रयान 2 लॉन्च करने की जो तिथि है यह दोस्तों है 22 जुलाई 2019 है। तो 15 की जगह 22 कर लेना, तो 22 जुलाई 2019 इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले 15 को इसका लॉन्च होना था, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों से उसका लॉन्च आगे बढ़ा दिया गया और ये 22 जुलाई 2019 को 2:43 पर चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसरो के जो चंद्रयान 2 कब लॉन्च किया ये आपको बता दिया, ये 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। इस क्वेश्चन का बताया था कि लॉन्च करने की पहले तिथि थी 15 जुलाई थी, तो क्वेश्चन के हिसाब से इसका राइट आंसर हो गया 15 जुलाई होगा। लेकिन इसको जब लॉन्च किया गया वह लॉन्च दोस्तों 22 जुलाई 2019 को किया गया। नेक्स्ट है, UNDESA UNDESA द्वारा जारी report the world population prospectus 2019 के अनुसार भारत किस वर्ष सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा? तो भारत दोस्तों चीन को पछाड़ते हुए 2027 में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा, क्योंकि चाइना की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वर्तमान में है, दूसरे नंबर पर भारत है, तो भारत 2027 तक पहले स्थान पर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ब्रिटिश पत्रिका ब्रिटिश हेराल्ड के एक पोल में रीडर्स द्वारा किसे सर्वाधिक शक्तिशाली व्यक्ति चुना गया है? तो ये दोस्तों नरेंद्र मोदी को सर्वाधिक शक्तिशाली व्यक्ति के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट है, RBI ने रेपो दर में 0.25 की कमी करने का निर्णय लिया है। वर्तमान में रेपो दर कितनी प्रतिशत है? तो वर्तमान में दोस्तों जो रेपो दर है वह 5.75% है, तो इसे कम करने का निर्णय लिया गया है, तो 0.25 कम करने का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, स्थलीय प्रौद्योगिकी विशेषज्ञ कंपनी टॉम टॉम द्वारा सड़क यातायात सूचकांक जारी किया है, जिसमें शीर्ष स्थान किस शहर को मिला है? जिसमें जो पहला स्थान मिला है वह दोस्तों मुंबई को मिला है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो क्वेश्चन है वह है, किस देश ने भारत को GSP कार्यक्रम से बाहर किया है? तो किस देश ने किया है? तो अमेरिका ने भारत को GSP कार्यक्रम से बाहर कर दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, फोर्ब्स की वर्ष 2019 की ग्लोबल 200 कंपनियों में भारत की एकमात्र कंपनी जिसने सूची में जगह बनाई है उस कंपनी का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज, जिनके अनिल मुकेश अंबानी जिसके मालिक है, रिलायंस इंडस्ट्री है, उसने जगह बनाई है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2019 यानी 56वां खिताब किसने जीता है? तो ये जो 56वां खिताब जीता है यह सुमन राव ने जीता है। नेक्स्ट देखते हैं, सांख्यिकी मंत्रालय ने periodic labour force survey report 31 मई 2019 को जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में बेरोजगारी दर कितना प्रतिशत है? तो भारत में जो बेरोजगारी दर है वह दोस्तों 6.1% है। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2019 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो शीर्ष स्थान पर जो देश रहा है उस देश का नाम है सिंगापुर। तो सिंगापुर दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, विश्व प्रतिष्ठात्मक सूचकांक 2019 में भारत देश कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत देश है, भारत का 43वें स्थान पर रहा है। तो 43वां इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी के वर्ष 2019 के बाल साहित्य पुरस्कारों के हिंदी भाषा का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये पुरस्कार दोस्तों गोविंद शर्मा को मिला है। तो गोविंद शर्मा इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, साहित्य अकादमी के वर्ष 2019 के बाल साहित्य पुरस्कारों के अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार किसे मिला है? तो अंग्रेजी भाषा का जो पुरस्कार मिला है वह देविका करियप्पा को मिला है। तो देविका करियप्पा इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, साहित्य अकादमी के वर्ष 2019 के युवा साहित्य पुरस्कारों के अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार किसने जीता है? तो अंग्रेजी भाषा का जो पुरस्कार जीता है वह तनुज सोलंकी ने जीता है। तो युवा ऊपर जो पूछा था वो बाल साहित्य का था, ये क्वेश्चन युवा साहित्य का पूछा है, तो तनुज सोलंकी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, BBC world service global champion award किस संगठन को प्रदान किया गया है? तो बीबीसी जो world service global champion award प्रदान किया गया है यह दोस्तों प्रदान किया गया है अक्षय पात्र जो संगठन है इसे प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पूर्व भारतीय राष्ट्रपति को मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है? तो ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है यह प्रतिभा पाटिल को, जो हमारी पूर्व राष्ट्रपति भी थी, उन्हें यह अवार्ड मिला है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में शी जिनपिंग को किर्गिस्तान का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार Manas order of the first degree प्रदान किया गया है। यह किस देश के राष्ट्रपति हैं? यह चाइना के, चीन के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है, फ्रेंच ओपन टेनिस 2019 में पुरुष विंग में के विजेता कौन बने हैं? तो पुरुष जो विंग है उसके विजेता बने हैं राफेल नडाल। तो राफेल नडाल इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, फ्रेंच ओपन टेनिस 2019 में महिला वर्ग की विजेता कौन बनी है? तो महिला वर्ग की जो विजेता बनी है उनका नाम है दोस्तों एस्ले बार्टी। तो एस्ले बार्टी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का विजेता कौन बना है? तो एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का विजेता बना है वह इंग्लैंड बना है। तो इंग्लैंड इसका राइट आंसर हो गया, जो न्यूजीलैंड को हराकर विजेता बना है। नेक्स्ट है दोस्तों, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में मैन ऑफ the tournament किसे मिला? तो मैन ऑफ the tournament का जो अवार्ड मिला है वह केन विलियमसन को मिला है। तो केन विलियमसन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में फाइनल मैच में man of the final match या मैन ऑफ the match का जो अवार्ड मिला है वह कौन सा खिलाड़ी है? तो वह खिलाड़ी का नाम है दोस्तों बेन स्टोक्स। तो बेन स्टोक्स इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में सर्वाधिक रन किस बल्लेबाज ने बनाए थे? तो क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में सर्वाधिक रन बनाने वाला बल्लेबाज का नाम है रोहित शर्मा। तो रोहित शर्मा इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में सर्वाधिक विकेट किस गेंदबाज ने लिए हैं? तो सर्वाधिक जो विकेट लिए हैं वह दोस्तों लिए हैं मिशेल स्टार्क ने। तो मिशेल स्टार्क है, ये इसका राइट आंसर हो गया। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में 5 शतक बना विश्व रिकॉर्ड किस भारतीय बल्लेबाज ने बनाया है? तो विश्व रिकॉर्ड जो बनाया है वह भारतीय ओपनर बल्लेबाज रोहित शर्मा ने बनाया है। तो रोहित शर्मा इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो प्रश्न है वह दोस्तों, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन सी फुटबॉल टीम रही है? तो पहले स्थान पर जो टीम रही है उसका नाम है दोस्तों बेल्जियम। तो बेल्जियम शीर्ष स्थान पर रही है। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम कौन से स्थान पर रही है? तो भारतीय फुटबॉल टीम जो रही है वह 101वें स्थान पर रही है। तो यह दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो क्वेश्चन है, 35वीं स्नूकर चैंपियनशिप किस खिलाड़ी ने जीती है? तो 35वीं जो स्नूकर चैंपियनशिप है ये पंकज आडवाणी ने जीती है। तो पंकज आडवाणी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 में किस भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो यह दोस्तों जीता है रमेश जाधव ने। रमेश जाधव इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 का आयोजन किस देश में हुआ था? तो यह दोस्तों नीदरलैंड में इसका आयोजन किया गया था। तो नीदरलैंड इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो प्रश्न है वह देखते हैं। क्वेश्चन है, विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 में भारत 3 पदकों के साथ किस स्थान पर रहा है? तो भारत 3 पदकों के साथ में छठे स्थान पर रहा था। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी का नाम क्या है जिनका कार्यकाल 2 वर्ष तक बढ़ाया गया है? तो मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो CEO है नीति आयोग के, उनका नाम है अमिताभ कांत, जिनका कार्यकाल 2 वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है। तो नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं उसका भी क्वेश्चन मैंने आपको ऊपर बताया, तो उनका भी कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, तो उन्हें पुनः उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, आईबी के नए प्रमुख कौन बनाए गए हैं? तो आईबी के जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उसके जो नए प्रमुख बने हैं उनका नाम है दोस्तों अरविंद कुमार। तो अरविंद कुमार इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के पद किसकी पुनर्नियुक्ति हुई है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी जो एनएसए का पद होता है, तो एनएसए के पद पर जो अजीत डोभाल हैं उनकी पुनर्नियुक्ति हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के पद पर पुनर्नियुक्ति किसकी हुई है? तो प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के पद पर जो पुनर्नियुक्ति हुई है वह दोस्तों नृपेंद्र मिश्रा की हुई है। तो नृपेंद्र मिश्रा इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, 17वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन बने हैं? तो 17वीं लोकसभा के जो प्रोटेम स्पीकर बने हैं वह दोस्तों वीरेंद्र सिंह को बनाया गया था। नेक्स्ट है, देश का पहला डिजिटल गार्डन किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो देश का जो पहला डिजिटल गार्डन है ये दोस्तों केरल राज्य में स्थापित किया जाएगा। तो केरल इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो सबसे ऊंचा जो मौसम स्टेशन स्थापित किया गया है तो यह दोस्तों माउंट एवरेस्ट में स्थापित किया गया है। अगला जो प्रश्न है वह है, हाल ही में विश्व के सबसे बड़े मल्टी स्टेज लिफ्ट सिंचाई परियोजना कालेश्वरम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो यह दोस्तों तेलंगाना राज्य में किया गया। तो तेलंगाना इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, भारत और म्यांमार की सेनाओं के मध्य 16 मई से 8 जून तक चलने वाला संयुक्त युद्धाभ्यास का नाम क्या है? तो इस संयुक्त युद्धाभ्यास का नाम दोस्तों ऑपरेशन सनराइज 2 इसका नाम है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन है, जून 2019 में वैश्विक उद्यमिता शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? तो इसका आयोजन दोस्तों हेग नीदरलैंड में किया गया था। तो हेग नीदरलैंड इसका सही उत्तर हो गया। अगला जो प्रश्न है वह देखते हैं, भारतीय खुफिया एजेंसी रो के नए प्रमुख किसे बनाया गया है? तो रो के जो नए प्रमुख बनाए गए हैं उनका नाम है दोस्तों सामंत गोयल। तो सामंत गोयल इसका राइट आंसर हो गया। तो ये दोस्तों हमने प्रतियोगिता दर्पण की जो अगस्त माह की जो मासिका थी उसके संपूर्ण जो MCQ हमने आपको करवा दिए। हमारा वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। वीडियो पसंद आया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसे अधिक से अधिक शेयर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुँचती रहे। धन्यवाद।